आज हम इन नमबर को बहुत इसम्पल और इंट्रेस्टिंग तरीके से कैसे मल्टिप्लाइ कर सकते हैं वो सॉल करेंगे इसमें ध्यान क्या रखना है कि सिंपल सा वन टू तू त्री फॉर कंट्रिदूूस नमबर लिखने होता है तो इसले बहुत इस सिंपल ट्रिक है पहला क कर रहे हैं इसमें 4 x 1 है और इसमें भी 4 x 1 है तो इन दोनों का आपस में मल्टिप्लाइ करने के लिए राइट साइड से सुरू करते वे 1,2,3,4 लिखना है 1,2,3,4 तो 4 डिजिट है 4 तक लिखती है आपने अब डिजिट खतम हो गया तो फिर ध्यान रखना है कि 4 के बाद में वापस रिवर्स में डिजिट लिखते हुए 1 तक जाना होता है 1,2,3,4 फिर 3,2,1 यह आंसर हो गया है इसमें तो उपर और नीचे डिजिट सेंब है अगर उपर नीचे डिजिट सेंब ना हो जैसे कि इस कुश्चिन में दिया वाँ है तो इसमें उपर फाइब टाइम्स वन है नीचे त्री टाइम्स वन है इसको कैसे सॉल करेंगे बेस वोई है आपको 1,2,3 यूज़ करना है छोटा सा इसमें ट्रिक है वो ध्यान रखना है मैंने राइट साइड वन लिखा यहां पर टू लिखा यहां थ्री लिखा अब नीचे वाले डिजिट समाप्त हो गए है उपर अभी है तो इसी थ्री को कंट्यूनियूस करेंगे 3 और 3 अब उपर के भी डिजिट समाप्त हो गए है अब वह वापस आपको 1 से सुरू करते वे 1 पर ही जाके खतम करना है तो मैंने 2 और 1 और लिख दिया यह इसका अंसर हो गए है एक एग्जाम्पल वो लेते हैं जिसे अच्छे से समझ में आ जाएगा यहां पर 8 x 1 है उपर और नीचे 4 x 1 राइट साइड से लिखना सुरू किया मैंने 1 2 3 4 अब नीचे के डिजिट समात हो गए लेकिन उपर के हैं तो यह लास्ट वाला डिजिट है जो रिपीट होगा 4 4 4 और 4 4 times 4 डिजिट उपर बच्चे हैं और नीचे मैंने 4 4 4 4 4 लिख दिया अब वापस 3 2 1 1 से सुरू करना है और 1 पे खतम करना यह सिंपल सा इसका आंसर हो गया है